Hello students, study hack with Mahak channel में आप सभी का स्वागत है। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने रूलर्स मेथड पढ़ा था। रूलर्स मेथड पे टू एग्जांपल्स पे सोल्व कर लिए थे। अब जो हमारा नेक्स्ट मेथड है Ordinary Differential Equation को सोल्व करने के लिए, वो क्या है? Modified rulers method. अब जिस स्टूडेंट को रूलर्स मेथड समझ में आ गया था, उसने उसकी प्रैक्टिस भी कर ली, मॉडिफाइड रूलर्स मेथड भी इजिली समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसमें क्या है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो रूलर मेथड के ही हैं। रूलर मेथड में हम जो करते हैं, फर्स्ट इटरेशन निकाली, सेकंड इटरेशन निकाली, वाई वन की वैल्यू, वाई टू की वैल्यू, इस तरह करते हैं ना। लेकिन इसमें हमने क्या करना है, वाई की वैल्यू निकालेंगे, उसके अंदर भी मॉडिफाइड इक्वेशंस को यूज करेंगे। वाई वन का वन, वाई वन का टू, वाई वन का थ्री, इस वे से हम सोल्व करेंगे। कब तक करेंगे? जब तक लास्ट टू जो इक्वेशंस होंगी, लास्ट टू इटरेशंस, जैसे y one first iteration, y one की सेकंड इटरेशन, वाई वन की थर्ड इटरेशन, जब तक टू एंड थ्री या फिर सो ऑन कोई भी लास्ट इक्वेशन जो है, उन दो लास्ट इक्वेशन में पॉइंट के बाद कुछ सिमिलर डिजिट्स आ जाएं, जैसे वन पॉइंट नाइन नाइन है या नाइन एट है फर्स्ट इटरेशन में, फिर one point nine eight seven six something कुछ है, वन पॉइंट नाइन सेवन इसमें कुछ है थर्ड इटरेशन में, तो ये सपोज करो ना कि इसके अंदर इसके अंदर क्या आ रही है, सिमिलर आ रही है ना मोस्टली वैल्यू, तब आप इसको स्टॉप कर सकते हो। जहां पे भी आप स्टॉप करोगे जिस वैल्यू पे, वो वाई वन की परमानेंट वैल्यू बन जाएगी। नेक्स्ट इटरेशन जब आप फॉलो करोगे वाई टू के लिए, तब उसे आप पुट करोगे। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं जिससे आपको समझ में आएगा कि कौन सी वैल्यू कहाँ से निकालनी है, कहाँ से ड्राइव करनी है, कहाँ पुट करनी है। तो स्टूडेंट्स ये है एग्जाम्पल रूलर्स मॉडिफाई मेथड का। इसमें क्या है एग्जाम्पल में, solve the differential equation. Differential equation को हमें सोल्व करना है जो गिवन है। गिवन इक्वेशन क्या है, डी वाई बाई में d x is equal to minus x y का स्क्वायर। ये क्या है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, और ये दोनों इनिशियल वैल्यूज हैं कि y की वैल्यू इनिशियली टू है और x की वैल्यू इनिशियली जीरो है। By modify the rulers method and obtain y at the x is equals to zero point two in the steps of zero point one each. अब इसने क्या करा, ये फाइंड करनी है हमें वैल्यू इस पे, ये इनिशियल वैल्यू है, ये इनिशियल वैल्यू है, इनिशियल वैल्यू के बाद ये मेन वैल्यू है जो गिवन है। गिवन के बाद इसने एक एक्स्ट्रा जो हमें दिया है इस इक्वेशन में, वो क्या दिया है, h की वैल्यू दी है। मैंने आपको बताया था ना, h को हम इंटरवल भी बोल सकते हैं, h को हम इंटरवल्स भी बोल सकते हैं, स्टेप्स भी बोल सकते हैं और डिफरेंस भी बोल सकते हैं। तो इसने यहाँ पे बोला कि टू स्टेप्स में इतना डिस्टेंस होना चाहिए, तो ये h की वैल्यू है zero point one for the each step. आप सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन में क्या करते हैं हम सबसे पहले
हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।
मेथड में हमने क्या किया था, सबसे पहले जहां पर भी dy बाय में dx था उसके इक्वल में जो इक्वेशन थी उसको f ऑफ एक्स वाई के इक्वल रख दिया था। ये किया था ना कि dy बाय में dx किसके इक्वल है यहाँ पर माइनस एक्स वाई स्क्वायर के, उसको हमने रख दिया इक्वल में f ऑफ एक्स वाई के। अब जो ये माइनस एक्स वाई का स्क्वायर है वो dy बाय में dx के इक्वल नहीं है, ये f ऑफ एक्स वाई के इक्वल है इसके। ये इक्वेशन बन गई अब क्योंकि हमने इसको लेट कर लिया। फिर आता है इनिशियल वैल्यूज कौन सी हमारी, एक्स नॉट क्या है और एक्स टू क्या है। एक्स नॉट क्या है जीरो और why not क्या है टू, ये इनिशियल वैल्यूज है, क्वेश्चन में गिवन है। फिर यहाँ से स्टेप स्टार्ट होते हैं रूलर्स मेथड मॉडिफाई मेथड्स के। कैसे, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा कि आप यहाँ पर कौन सा मेथड यूज कर रहे हो। सबसे पहले आप यूज करोगे रूलर्स मेथड को। रूलर्स मेथड में कैसे लिखोगे, by using the rulers method we have y one की आपको वैल्यू चाहिए तो आप क्या लिखते थे रूलर्स मेथड में, प्रीवियस वैल्यू को पुट करते थे और एच का यूज करते थे प्लस फंक्शन लेते थे। वही इसने किया है ना कि आपको अगर y1 की वैल्यू चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, इससे प्रीवियस वैल्यू पुट करनी पड़ेगी y naught plus h, h को किससे मल्टीप्लाई कर दिया फंक्शन से, कौन सी प्लेस पे है, नॉट वाली प्लेस पे, क्योंकि वन की वैल्यू चाहिए तो हम नॉट का यूज करेंगे। फिर अब यहाँ से इसको सॉल्व करोगे, जैसे आप इसको सॉल्व करोगे यहाँ से y1 की वैल्यू इसने क्या फाइंड कर लिया है टू। अब यहाँ से मेन स्टेप स्टार्ट हो रहे हैं रूलर्स मॉडिफाई मेथड के। रूलर्स मॉडिफाई मेथड के यूज करके हम अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालेंगे y1 की। कैसे निकालेंगे, y1 चल रहा है ना, तो y1 का फर्स्ट इटरेशन हमें फाइंड करना है। फर्स्ट इटरेशन को निकालने का मेथड क्या होगा, फॉर्मूला y not रहेगा क्योंकि वन निकालना है तो प्रीवियस का यूज करेंगे। h था, h को वन बाय टू कर दिया। ये देखो यहीं से इक्वेशन मिल रही है आपको, why not तो एज इट इज रहेगा प्लस h था तो h के प्लेस पे इन्होंने h बाय टू कर दिया। फिर फंक्शन को ऐड करा था ना हमने, फंक्शन में हमने सिर्फ एक फंक्शन को ऐड किया था, वो प्रीवियस वाला था, f ऑफ एक्स नॉट और why not, यही ऐड किया था ना हमने यहाँ पर फंक्शन। इस वाले फंक्शन में क्या किया हुआ है, वन वाली वैल्यू पे ऐड करी हुई है जिसकी वैल्यू हम निकाल रहे हैं, क्योंकि इसकी वैल्यू हमें मिल जाएगी, पता है ना हमें इसकी वैल्यू कैसे मिलेगी, वाई वन की तो हमें इटरेशन पता है क्योंकि हमने निकाला है वाई वन की वैल्यू टू है और एक्स वन हम इजिली निकाल सकते हैं एच का यूज करके, निकाल सकते हैं ना एच का यूज करके वाई एक्स वन। फिर अब नेक्स्ट स्टेप, ये तो था हमारा वाई वन की फर्स्ट इटरेशन को सोल्व करने के लिए। Y naught h by two function लिया, एक्स नॉट वाला और why not वाला, फिर प्लस में एक और फंक्शन लिया हमने एफ ऑफ एक्स वन और वाई वन। फिर नेक्स्ट में क्या करेंगे, वैल्यूज को पुट करेंगे। Why not की वैल्यू क्या मिली थी, टू गिवन है, एच की वैल्यू थी जीरो पॉइंट वन, डिवाइड करा इसको टू से, फिर फंक्शन पुट किया एक बार जीरो वाले के लिए और एक बार वन वाले के लिए। दो फंक्शन लिए थे ना हमने, एक जीरो का और एक वन का, तो जीरो वाले फंक्शन में जीरो वाली वैल्यूज पुट करी और वन वाले फंक्शन में वन वाली वैल्यू पुट की। और जो ये वैल्यूज थी ये नॉर्मल फंक्शन ही तो था एफ ऑफ एक्स वाई।
जैसे जैसे आप इटरेशन लोगे, जीरो वाली वैल्यू है तो इनके पैर में जीरो लगा दो, वन वाली वैल्यू है तो पैर में वन लगा दो, टू वैल्यू है तो टू लगा दो, थ्री है तो थ्री लगा दो, टेन वैल्यू है तो टेन लगा दो। इसके अंदर आपको अलग से फंक्शन नहीं चाहिए, फंक्शन वही रहेगा जो गिवन है। क्या फंक्शन था? माइनस एक्स वाई का स्क्वायर, यही फंक्शन है ना, देखो दोनों में बस क्या डिफरेंस है, ये नोट की वैल्यू है और ये वन की वैल्यू है। इसको इवेल्युएट करो। सो इवेल्युएट करने के बाद क्या आ रहा है, वन पॉइंट नाइन एट समथिंग और भी आ रहा होगा, लेकिन इसने क्या किया हुआ है, टू डिजिट्स को लिया हुआ है बस वन पॉइंट नाइन एट। फिर यहाँ पे वैल्यू मिल गई। अब नेक्स्ट इटरेशन पे आप मूव करोगे, वाई वन वन की सेकंड इटरेशन। अभी हमने फर्स्ट इटरेशन निकाली थी वाई वन के लिए, अब वाई वन के लिए हम सेकंड इटरेशन फॉलो करेंगे। सेकंड इटरेशन में क्या करोगे, सेम है फर्स्ट इटरेशन की तरह, y naught plus h by two f x naught y naught, ये एज इट इज रहेगा, प्लस में f of x one y one तो रहेगा, f of x one y one तो रहेगा, लेकिन क्या डिफरेंस आएगा दोनों में, एक्स वन है वाई वन है, वाई वन भी है, लेकिन अब वाई वन हम सिंपल पुट नहीं करेंगे, जो इसकी फर्स्ट इटरेशन से वैल्यू मिली है ये वाली वैल्यू, इसे पुट करेंगे। पुट करने के बाद इसे इवेल्युएट करो कि ये वाली वैल्यू आ रही है one point nine eight, zero point four something. फिर अब वाई वन के लिए आपको थर्ड इटरेशन को फॉलो करना है। थर्ड इटरेशन है, सेम रहेगा क्वेश्चन, सेम वैल्यू फॉर्मूला रहेगा, y naught plus h by two f x naught y naught plus f of x one y one रहेगा, लेकिन वाई वन की जो आप वैल्यू लोगे वो प्रीवियस इटरेशन की लोगे, प्रीवियस इटरेशन की। अब थर्ड वाले इटरेशन पे तो थर्ड से प्रीवियस क्या होगा, टू, तो वाई वन की सेकेंड इटरेशन की वैल्यू को आपने यूज किया। फिर क्या करना है, वैल्यू मिल गई हमें, अब मैच करो, जो आपने लास्ट थ्री इक्वेशंस ली हैं, लास्ट टू मैच करोगे तब भी इनफ है, लेकिन इस केस में क्या हो रहा है, थ्री के थ्री जितने भी हमने इटरेशंस फॉलो की हैं उन सब में अप्रोक्सीमेट आंसर सेम आ रहा है, पॉइंट के बाद टू डिजिट सेम आ रही है, पर ये दोनों डिजिट तो एज इट इज सेम है, इसलिए हम यहीं पे इटरेशंस को स्टॉप कर देंगे वाई वन के लिए। ये वाई वन के लिए इटरेशंस थी जितनी भी थी, इसको हमने यहीं पर स्टॉप कर दिया। टू एंड थ्री वाला जो स्टेप था उसको कंपेयर किया, कंपेयर करने के बाद वो इक्वल आया तो हमने इसको यहीं पर स्टॉप कर दिया। अब जो फाइनल वैल्यू आपको मिली है कंपेयर करके कि हाँ ये वैल्यू सेम आ रही है अप्रोक्सीमेट में, तो वो आपका फाइनल आंसर होगा, फाइनल वैल्यू होगी वाई वन के लिए। कैसे? Does we take y one is equals to one point nine eight zero four and proceed further to the y two. अब वाई वन की वैल्यू हमें परमानेंट मिल गई कि हम इस वैल्यू को यूज करेंगे और वाई टू की वैल्यू को फाइंड करेंगे। सिंपल है सम। फिर वाई टू में भी हमें सेम स्टेप्स को फॉलो करना है, रूलर्स मेथड लगाएंगे, रूलर्स मेथड के बाद उस पर इटरेशंस लगाएंगे, वाई टू की फर्स्ट इटरेशन, वाई टू की सेकंड इटरेशन, वाई टू की third iteration and so on. Y two निकालना है, वाई टू को निकालने के लिए हमें वाई वन पुट करना पड़ेगा क्योंकि उससे प्रीवियस वैल्यू वही है, तो हम इस वैल्यू का यूज करेंगे। जो हमने रूलर्स मेथड से वैल्यू निकाली थी वो यूज नहीं होगी, क्योंकि मॉडिफाई का हम यूज करें तो मॉडिफाई वैल्यू ही यूज होगी वाई वन की, जो क्या है one point nine eight zero four है।
अब चलते हैं सेकंड वैल्यू को फाइंड करने के लिए वाई टू की वैल्यू क्या होगी। वापस से हम रूलर्स मेथड का यूज करेंगे। वाई टू की वैल्यू निकालने के लिए आप सिंपल फॉर्मूला क्या लगाओगे रूलर्स मेथड में, y two is equals to y one plus h multiply by function, यही लगाओगे ना, वैल्यू तो यही रहेगी जो आप नॉर्मल फॉर्मूला यूज कर, करते आए हो अभी रूलर्स मेथड में, वही हम यूज करेंगे। जैसे आप उसको यूज करके इवेल्युएट करोगे आपके पास वैल्यू आएगी 1.9412, वैल्यू आ गई। अब इस वैल्यू का यूज करो, फर्स्ट इटरेशन में लगाओ, फिर सेकंड इटरेशन में फर्स्ट इटरेशन की वैल्यू पुट करो, थर्ड में सेकंड की। स्टार्ट करते हैं rulers modify method for the approximation value to y two, y two की वैल्यू निकालने के लिए। वाई टू की फर्स्ट इटरेशन है, कैसे सोल्व करोगे, y one plus h by two, फिर फंक्शन लोगे, फंक्शन किस किस का होगा, एक तो वैल्यू जो यहाँ यूज हो रही है और एक वैल्यू जो यहाँ यूज हो रही है। सिंपल मेथड है इसको याद रखने का, जिसकी वैल्यू निकाल रहे हो वो भी आपको यूज करना है और जिसकी हेल्प से वैल्यू निकाल रहे हो उसकी प्रीवियस वैल्यू को लेके चलना है। वाई टू ये वैल्यू निकाल रहे हैं तो टू वाला फंक्शन भी ले लिया और वाई वन इससे प्रीवियस वैल्यू है ना टू से, तो उसका भी यूज कर लिया, जैसे रूलर्स मेथड में यूज करते थे। सिंपल फंक्शन को इवेल्युएट करो, वैल्यू आ रही है 1.9231। फिर सेकंड इटरेशन पे चलते हैं वाई टू की। वाई टू के सेकंड इटरेशन क्या है, y one plus h by two function of x one y one plus function of x two y two है, लेकिन कौन सा टू है, वाई टू का फर्स्ट इटरेशन का वैल्यू, ये वाला वैल्यू। फिर इवेल्युएट करने पे वैल्यू आ रही है 1.9238। अब ये देखो यहाँ पर फर्स्ट थ्री पॉइंट के पॉइंट के बाद फर्स्ट थ्री डिजिट जो है वो सिमिलर आ रहे हैं। एक इटरेशन और चला लेते हैं इसमें, क्योंकि ऊपर वाले में हमने थ्री इटरेशन चलाई है, इसमें भी थ्री इटरेशन फॉलो कर लेते हैं। वाई टू का थर्ड इटरेशन, थर्ड इटरेशन में कैसे है, y one plus h by two function of x one y one plus function of x two y two, but y two का कौन सा वैल्यू है यहाँ पर यूज किया हुआ, वाई टू का सेकेंड इटरेशन में ये वाली वैल्यू।
हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। देन कमेंट करें।
ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन में वैल्यू पुट की, यहाँ पे भी वैल्यू क्या आई 1.9238। फर्स्ट थ्री अभी भी सिमिलर है तो स्टॉप कर देंगे इटरेशन को। सेकंड के लिए जो हम यूज कर रहे थे वाई टू के लिए इटरेशन, उसको स्टॉप किया। वाई टू की वैल्यू क्या मिल गई, वाई टू, वाई की वैल्यू हमें मिल गई, क्या मिली वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू है जब x की वैल्यू 0.2 थी तब इसकी वैल्यू थी 1.9238, ये फिक्स्ड वैल्यू मिल गई। अब आप ये सोच रहे होगे कि रूलर्स मेथड में तो हमें पता था कि हमें कहाँ तक कितनी इटरेशन चलानी है, हम अपने अकॉर्डिंग इटरेशन चलाते थे क्योंकि स्टेप्स हम डिवाइड करते थे। बहुत से ऐसे इक्वेशन में जिसमें स्टेप्स भी गिवन थे तो हम निकाल लेते थे वैल्यू, लेकिन हमें कैसे पता लगेगा कि रूलर्स मेथड में हमें कहाँ तक इटरेशंस को फॉलो करना है। इटरेशन तो चलो हमें पता लग जाएगा कि लास्ट टू सिमिलर है तो हमें स्टॉप कर देना है, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि वाई वन की वैल्यू, वाई टू की वैल्यू, कितनी वाई की वैल्यूज निकालनी है, तो वो आपको आंसर क्वेश्चन में मिल जाएगा जो गिवन है इक्वेशन। देखते हैं पहले इक्वेशन को, क्योंकि उसी में लिखा हुआ था कि हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है जब x की वैल्यू 0.2 है। अगर आपने ध्यान से इक्वेशन को पढ़ा हो तब वहां लिखा हुआ था ना कि हमें y की वैल्यू को फाइंड करना है at x is equals to zero point two. तो जहां पे x की वैल्यू 0.2 थी वहां पर हमने y की इटरेशंस को फॉलो किया, तभी तो हमने y की टू वैल्यूज निकाली है ना। देखो h की वैल्यू 0.1 थी और x की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, x नॉट कैसे निकालते हैं और x1 कैसे निकालते हैं। x1 हम निकालते हैं नॉट प्लस h, और ये कैसे निकालते हैं इनिशियल वैल्यू। इनिशियल वैल्यू इसकी जीरो थी ना, और इसके अंदर वैल्यू क्या थी zero plus zero point one, zero point one आ गया। फिर एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पर 0.1 और 0.1 में 0.2 आ गई। तो इससे क्या पता लगा कि हमें टू इटरेशंस को फॉलो करना पड़ेगा, टू बारी, यानी दो वैल्यूज निकालनी पड़ेगी y की। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का मेथड, रूलर्स मॉडिफाई मेथड। अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, देन आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching my video.